दुनिया भर के बाजारों में ढेर सारी खबरें, ढेर सारा एक्शन और आज है हमारे बाजारों में हफ्ते की एक्सपायरी। उतार चढ़ाव के बीच के सेशंस के चलते आज किस तरह का रहेगा एक्शन, कहाँ होगी एक्सपायरी और क्या करें आप अपनी पोजीशनिंग रहेगा, इसी पर फोकस। स्वागत है आप सबका Share Bazaar Live में। नमस्कार, मैं हूं Anil Singhvi.
और नमस्कार, मैं हूं दीपांशु भंडारी। वीकली एक्सपायरी के लिए हो जाइए तैयार। बताएं सर, आज का सेटअप समझना है, आज के लिए बड़े ट्रिगर्स कौन से?
अमेरिका से आते हुए दिखे हैं ट्रिगर्स और रशिया यूक्रेन से आते हुए दिखे हैं, तो पूरे ग्लोबल ट्रिगर्स पर हम ट्रेड करते हुए दिख रहे हैं। आ, अमेरिका आ, पूरी तरह से अड़ा हुआ है, रशिया की बात मानने और स्वीकार करने को तैयार नहीं। न सिर्फ अमेरिका बल्कि नेटो के बाकी देश भी ये कह रहे हैं कि रशिया ने जो कहा है कि हम हमने अपनी सेना को पीछे लिया है, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। तो अभी भी तनाव बरकरार है, इसमें कहीं कोई कमी आने के संकेत, ऐसी कोई खबरें आई नहीं है ओवरनाइट जिससे कि रशिया और यूक्रेन के बीच में जो तनाव है वो कम हो। फेड की मिनट्स आए हैं और मिनट्स उम्मीद के मुताबिक रहे, इनफैक्ट उम्मीद से थोड़े से बेहतर, और उसके बाद अमेरिकी बाजारों में निचले स्तरों से शानदार रिकवरी आती हुई दिखी है। सोना चांदी थोड़ा नीचे हुए हैं या तेजी हुई है, कच्चे तेल में थोड़ी सी कमजोरी होती हुई दिखी है और ये तिरानवे डॉलर के आसपास है इस वक्त। एक अच्छी खबर हमारे यहाँ आती हुई दिख रही है, हालांकि वो कहते हैं कि बाज़ार पहले रिएक्ट कर जाते हैं, खबरें बाद में आती है। ठीक उसी तरह से हम पहले रिएक्ट कर गए, खबर अब आ रही है। <laughs> सरकार कोरोना को लेकर प्रतिबंध और कम करने की तैयारी में है पूरे देश भर में, ये होता हुआ दिख रहा है। बाकी मेंटली फिजिकली तो हम सारे प्रतिबंध तोड़ ही चुके हैं।
हो ही चुका है। I think almost दो महीने पहले वेव शुरू हुई थी, तब हाँ। आपने कहा था एक डेढ़ महीने बाद कोई इसकी बात भी नहीं कर रहा होगा, और लगभग वैसे ही होते थे।
एब्सोल्युटली
पिछले दो तीन हफ्तों में तो ध्यान भी नहीं गया सर कोरोना की बात पे।
हाँ, दोनों चीज़ें ठीक हुई। एक ये कि जैसे कोरोना खत्म होगा मार्केट का, का चलना मुश्किल हो जाएगा।
<laughs> मार्केट के
हाँ। और आप देखिए जहाँ से ओमिक्रॉन का डर खत्म हुआ वहीं पर मार्केट ने टॉप बना लिया।
एब्सोल्युटली, बिल्कुल।
तो जब तक डर रहे थे हम कोरोना से तब तक मार्केट मजबूत थे।
हम्म।
और ये डर इस और ये ये जो एनालिसिस इसलिए भी था कि जब तक डर रहेगा तब तक सेंट्रल बैंक अपना एक्शन नहीं लेंगे।
करेक्ट,
आ, अगर फेड इतना मजबूती से ये बोलता है कि हम ब्याज दरें बढ़ाएंगे, इकोनॉमी मजबूत है, तो उन्हें कोरोना का डर निकल गया है कि अब वापस नहीं आएगा, आएगा तो हम संभाल लेंगे, आएगा तो इस लेवल का नहीं आएगा, और ऐसे में इकोनॉमी मजबूत है तो अब हमें ब्याज दरें बढ़ा लेने की ज़रूरत है।
एब्सोल्युटली
और यही डर अगर ये कि वापस से वेव आ सकती है, पहले से ज़्यादा आ सकती है, पहले जितनी आ सकती है, वो डर हो तो नहीं वेट एंड वॉच वाली सिचुएशन होगी। तो ये बड़ा बदलाव जिसका हमने अंदाज़ा पहले लगाया था कि जब तक कोरोना रहेगा तब तक मार्केट चलते रहेंगे, कोरोना जाने के बाद क्या होगा वो देखने वाली बात है। तो एग्जैक्टली एक्शन उसी डायरेक्शन में हो रहा है। कोरोना का डर निकलने की वजह से ही अब ब्याज दरें बढ़ने का डर आ गया। तो आपको दो डर के साथ जीना है, एक ज़िंदगी का डर है, एक पैसे का डर है।
जी,
कौन सा छोटा है?
कौन सा छोटा है उसी पर।
<laughs> तो पैसे का डर छोटा है, वो वाले से बच गए, इस वाले से भी बच जाएंगे, इससे भी बच जाएंगे।
करेक्ट। हम्म, हाँ, ये सब भी बच जाएंगे आराम से, बिल्कुल निकल जाएगा ये भी वक्त।
एब्सोल्युटली,
इनफैक्ट कल तो मिनट से थोड़ा कॉन्फिडेंस भी बढ़ा, बट इन दोनों के अलावा तीसरा फैक्टर है <laughs> सर, जहां पर आजकल थोड़ा ज्यादा रिएक्शन हो रहा है, वो भी निकल जाएगा।
बिल्कुल, वो भी निकल जाएगा, वो भी निकल जाएगा। देखिए एक चीज़ क्लियर है दीपा, ना
जी
कुछ लोग चाहते हैं कि लड़ाई हो।
हम्म दिख रहा है ये।
हाँ और अब ये ऐसे एक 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 है ना आ, आ, वो, वो एक बहुत पहले फिल्म आई थी उसमें गाना था कि ये पब्लिक है ये सब जानती है।
जी।
तो दुनिया सब समझ रही है कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है।
हम्म क्या नहीं हो रहा
देखिए दुनिया ये भी समझ रही है कि रशिया ऐसी पोस्चरिंग क्यों कर रहा है, दुनिया ये भी समझ रही है कि यूक्रेन लड़ नहीं सकता, दुनिया ये भी समझ रही है कि अमेरिका और नेटो का नेटो का स्टैंड यूक्रेन की तरफ क्यों है, वो कोई उनके दोस्त नहीं है, उनके अपने हित है, अब जो उन्हें अपने ठीक करना है उस वजह से उनके साथ खड़े हैं।
हम्म जी। हाँ। करेक्ट सर।
और क्यों वो तनाव बढ़ाने की तरफ बढ़ा रहे हैं।
हम्म
कायदे से ये होना चाहिए अगर आप वाकई में शांति चाहते हैं तो अगर रशिया कह रहा है हम पीछे हटे, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, चलिए पीछे हट के दिखाइए जरा, हमें सबूत भेजिए, है ना, बजाय इसके कि आप ये सबूत मांगे, आप बोले नहीं नहीं आप तो गलत बोल रहे हो, आप ये बोलो कि आपने जो कहा है वो किया भी है क्या, जरा हम देखना चाहते हैं।
हम्म जी।
उसका एक तरीका है। मतलब पॉइंट सिंपल ये है कि अमेरिका को तनाव बढ़ाना ही है, ये साफ दिख रहा है जो समझ में आ रहा है।
जी। ये साफ दिख रहा है। हम्म
जबकि कल तो मैं देख भी रहा था शाम को जनरल न्यूज़ चैनल्स पे कई जगह फुटेजेस आ रहे थे कि किस तरह से रशिया की सेना बाई रोड बाई ट्रेन अपने टैंक्स वगैरह लेकर पीछे जा रही है।
हम्म
अब वो पता नहीं चलता है हमें तो कि वो आज की ताज़ा फ़ोटो है, फाइल फ़ोटो है, भगवान जाने कौन सी है, आ रही है जा रही है, वो भी कैसे समझ में आए।
पुरानी है करेक्ट सर करेक्ट करेक्ट वो भी पता नहीं चला।
<laughs> डायरेक्शन तो आगे की तरफ ही होगा, ऐसा तो नहीं कि जाते वक्त रिवर्स होगी और आते वक्त सीधे जाएंगे, सो वो तो समझ में आता नहीं है।
सही बात है। सही बात है। बिल्कुल।
देखिए, सो अब किसको भरोसा करें किसको ना करें, और जिस जिस चीज़ को समझ में नहीं आया उसमें दिमाग क्यों लगाना।
जी। हम्म
ठीक उसी तरह से अगर जिसको दिमाग लगाना उसको कल कल ही दो बजे से तीन बजे के बीच में दो बार लेसन मिल गए, <laughs> है ना।
यस हंड्रेड परसेंट.
मतलब इससे ज़्यादा, और इसीलिए मैं कह रहा था कि कल भी कह रहा हूँ, आज भी कह रहा हूँ, रोज़ कहूँगा कि डेटा को गलत एक ही चीज़ साबित कर सकती है, वो न्यूज़।
Yes.
और न्यूज़ हमें पता नहीं, किसी को पता नहीं, जिसको पता हो वो अपना दिमाग लगाए। न्यूज़ कभी भी आ सकती है। और मैं इसीलिए कल परसों आज हर रोज़ मैं बार बार जब एनालिसिस करता हूँ तो मैं यही कहता हूँ कि ये मैं डेटा के बेसिस पे कर रहा हूँ, कभी भी किसी की तरह की न्यूज़ आ सकती है जो बाज़ार को वोलेटाइल कर सकती है। कल सत्रह हज़ार पाँच सौ के आसपास हम थे, कौन कह सकता है कि इस तरह की खबर आएगी कि बाज़ार एकदम से गिरेगा, कि नेटो खड़ा होकर बोल देगा नहीं नहीं हमने तो देखा ही नहीं रशिया पीछे जाते हुए, बल्कि सबको ये लग रहा था कि ठीक है मामला ठीक हो रहा है।
Correct sir. जी। बिल्कुल।
उसके बाद वापस खबर भी आई कि नेटो गलत बोल रहा है, फिर थोड़ी रिकवरी हुई।
हम्म
तो ये दोनों तरह की चीज़ें चलेंगी, इस, ये किसी के हाथ में नहीं है, कब अच्छी आएगी कब ख़राब आएगी, किस पर ज़्यादा रिएक्शन आएगा किस पर कम आएगा, ये अंदाज़ मुश्किल काम है। तो मेरा ये समझना है कि अभी भी जो रूस और यूक्रेन को लेकर है, दोनों तरह की खबरें किसी भी तरह की हो सकता है अचानक से किसी दिन दोनों ही बोल दे कि नहीं अब हमें नहीं लड़ना, ख़त्म, या हम लड़ेंगे ही नहीं, नेटो कुछ भी कह दे, अमेरिका कुछ भी कह दे।
हम्म जी।
क्योंकि देखो अल्टीमेटली अगर आपको किसी से झगड़ा करना, मैं जोश दिलाऊँ, दीप मैं पीछे हूँ, चलो चिंता मत करना, अरे लड़ना तो आपको है ना भाई, रिंग में तो आप जाएंगे ना, मैं तो बाहर से आपको चीयर ही कर सकता हूँ, चीयर करने से क्या होता है, है ना।
सही बात सही बात है। सही बात है। करेक्ट करना तो वो चाहिए।
अल्टीमेटली तो जिसको लड़ना जिसको लड़ना वो यूक्रेन तैयार नहीं हो रहा।
करेक्ट जी।
अच्छा रशिया को, रशिया साहब बोल रहा मुझे लड़ना नहीं है, तो फिर कब तक ये लोग चीयर अप करते रहेंगे कि भाई लड़ो भाई लड़ो।
करेक्ट
सो I think एक दो दिनों में निपट जाएगा मामला, और लड़ना होगा तो भी लड़ जाएगा। हमारा स्टैंड क्लियर है, अगर युद्ध हुआ तो हम गिर के बढ़ जाएंगे तुरंत, नहीं हुआ तो ऐसे बढ़ जाएंगे।
जी। हम्म। ऐसे ही बढ़ जाएंगे।
हाँ, सो इस इस पॉइंट को लेकर बहुत ज़्यादा चिंता नहीं है। वॉलेटिलिटी रह सकती है, लेकिन बहुत ज़्यादा डर इस बात का नहीं रहा कि बहुत ज़्यादा इसकी वजह से अब बाजार ख़राब हो जाए।
हम्म।
मतलब वॉर लाइक सिचुएशन हम ऑलरेडी प्राइस में डिस्काउंट कर चुके हैं कर चुके हैं।
कर चुके हैं बिल्कुल।
अब नया झटका नहीं है, अब अब खाली एक ही झटका हो सकता है कि बम डाला, तो उस समय एक जो पैनिक होना होगा वो हो जाएगा, वो बॉटम हो जाएगा आपका इस इस खबर की वजह से।
हम्म। वो हो जाएगा। अंडरस्टूड सर, अंडरस्टूड।
अब आइए आपकी दूसरी बात, फेड वाली।
जी। हाँ।
तो फेड की बैठक के जो मीटिंग आए, मिनट्स आए, उसमें एक ही अच्छी चीज़ थी, और वो, वो अच्छी चीज़ ये थी कि भाई अच्छा इस बार मेरी भी नज़र थी मिनट्स पे, नहीं तो हमेशा मिनट्स में क्या है, ठीक है ये लिखा होगा कि ये ये बात की हो तो सब आई है।
जी। जी। हाँ। Correct sir,
जब मीटिंग के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस होती तो हमें सब पता है कि क्या डिस्कस हुआ है।
करेक्ट। जी।
ये तो खाली पेपर में लिखा जाता है कि भाई ये, ये ऑफिशियली लिखा जाता है कि इस मीटिंग में ये डिस्कशन हुआ, इसी को मिनट्स कहते हैं।
बिल्कुल।
अब पिछली बार मिनट्स में झटका लगा था कि हमको लग रहा था कि फेड बहुत ब्याज दरें जल्दी से बढ़ाने के मूड में नहीं, लेकिन जब मिनट्स पढ़े तो ऐसा लगा कि ना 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 ऐसा नहीं है।
जी। ऐसा नहीं है।
इस बार पॉजिटिव सरप्राइज आ गया।
जी।
जो मिनट्स की लैंग्वेज थी कि बैठक में जो डिस्कशन हुआ उसमें ये समझ में आ रहा कि एक साथ बहुत ज़्यादा ब्याज दरें नहीं बढ़ाएंगे, आराम से धीमे धीमे मार्केट को कंफर्ट दे के बढ़ाएंगे।
हम्म। नहीं बढ़ेंगे।
तो यही तो चाहिए, हमें भी पता है, सबको पता है ब्याज दरें बढ़नी है।
हम्म। यही चाहिए। हम्म।
आप ऑलरेडी कह चुके हैं तीन चार बार बढ़ेंगी, कुछ कुछ अति उत्साही लोग पांच बार भी गिन रहे हैं, तो ठीक है, सबका अपना अपना अंदाजा है, कोई भी सही गलत हो सकता है, वो एक अलग चीज़ है।
हम्म। जी। करेक्ट।
लेकिन अगर फेड अपनी मीटिंग में ये कहे कि भाई नहीं, हमें बहुत एग्रेसिवली, बहुत जल्दी, बहुत ज़्यादा, बहुत एक साथ नहीं बढ़ाना है, हम धीरे धीरे करके बाजार को कंफर्ट देके करें।
हम्म। हम्म।
भाई सिंपल सी चीज़ है, दो परसेंट आपको बॉन्ड यील्ड आ गया, अब आप ब्याज दरें बढ़ाओ ना, बॉन्ड मार्केट पहले ही एडजस्ट कर चुका है, भगवान ने करे सवा दो परसेंट आ जाए, बाद में आप और बढ़ाओगे तो बॉन्ड मार्केट पहले ही एडजस्ट कर चुका है।
हम्म। हम्म।
तो जो चीज़ मार्केट एडजस्ट कर चुका है वो फेड बाद में करेगा तो तकलीफ नहीं है।
तो तकलीफ नहीं है।
अगर मार्केट ने एडजस्ट नहीं किया, आधा परसेंट किया और आप एक परसेंट बढ़ा दो तो तकलीफ है।
हम्म। हम्म। तो तकलीफ है।
सो इसलिए कल कंफर्ट आया।
जी।
तो कल पहली बार जिस वजह से अब तक हम कमज़ोर हो रहे थे इन्फ्लेशन और इंटरेस्ट रेट की वजह से, कल उसी ने बचा लिया हमें।
उसकी वजह से बढ़े, कुछ ज्यादा ही एडजस्ट नहीं कर लिया इसलिए शायद कल थोड़ा रिलीफ है।
पॉसिबल है, ये बिल्कुल पॉसिबल है, लेकिन एक बड़ी रिलीफ वाली रिकवरी थी और उसकी रीज़न भी यही है जो हम बात करें कि पिछली बार की फेड के मिनट्स देखकर बहुत डर लगा था, इस बार भी लोग डरे हुए थे।
जी। जी सर। हम्म। यस। जी।
तो ये इसलिए पॉजिटिव, मार्केट को क्या है, अननोन चीज चाहिए रिएक्शन देने के लिए, जो नॉन है वो उस पर रिएक्शन नहीं आता।
अननोन चीज, हाँ, करेक्ट सर। यस।
तो अननोन चीज क्या है कि फेड के मीटिंग मीटिंग के मिनट्स अच्छे आ गए, इसलिए शॉर्ट कवरिंग आ गई और बाजार भाग गया।
जी। इसलिए शॉर्ट कवरिंग आ गई। करेक्ट सर,
तो ठीक है, ये ऐसा ही मार्केट है, इसका कुछ नहीं कर सकते।
कुछ नहीं कर सकते।
<laughs>
अच्छा, इन सब बीच में हमारी वीकली एक्सपायरी भी आ गई है, तो क्या करना है? और एक छोटा सा सवाल उन इन्वेस्टर्स के लिए सर, जब इतने वॉलेटाइल होते हैं बाजार, इतने सारे ट्रिगर्स पर रिएक्ट कर रहे होते हैं, तो क्या करना बेटर है? पोजीशन में फ्लेक्सिबिलिटी या फिर थोड़ा साइडलाइंस में रहें, वॉलेटिलिटी प्ले आउट होने दें और फिर डायरेक्शन पर चूज करें?
देखिए, पहली चीज़ तो एक पहले सेकंड आपके सवाल पे पहले आता हूँ जो आपने इन्वेस्टर्स या ट्रेडर्स क्या करें।
इन्वेस्टर्स के लिए, ट्रेडर्स के लिए। हम्म।
पहली चीज़ तो समझ लीजिए ये वीकली सेटलमेंट नहीं है, ये डेली सेटलमेंट वाला मार्केट है।
हाँ, अच्छा, <laughs> ओवरनाइट नहीं रखनी है।
मतलब ओवरनाइट रखना हमेशा आपके लिए इस तरह की सिचुएशन में रिस्की है।
यस सर। हम्म।
और दूसरी चीज़ जो किसी भी ट्रेडर को इस वक्त करना चाहिए, पैसा कमाने का नहीं सोचना चाहिए, पैसा बचाने का सोचना चाहिए।
अच्छा, बचाने का सोचना
जो आपका बचा वही आपकी कमाई है।
चाहिए। यस, करेक्ट सर।
देखो, आप दो तरीके से कर लें। एक मैं बताता हूँ, मैं एक बहुत बड़े कॉर्पोरेट को जानता हूँ और उन कॉर्पोरेट के ट्रेजरी में मेरे बड़े घनिष्ठ मित्र हुआ करते थे जो उनकी ट्रेजरी संभालते थे।
हम्म। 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 जी।
और जब कभी भी ग्लोबल मार्केट्स में या Indian markets में बड़ी वॉलेटिलिटी होती है तो डॉलर रुपी के ट्रेड हुए या ऐसे बॉन्ड्स के ट्रेड हुए, उनको ये कहा जाता था कि आपको बड़ा ट्रेड लेना है वॉलेटिलिटी में।
अच्छा। हम्म।
मैं एकदम शौक हो गया सुन के। मैंने कहा वॉलेटिलिटी में बड़ा ट्रेड, पागल है, इस समय तो शांति से बैठो, मार्केट को सेटल होने दो।
कौन करता है सर? एग्जैक्टली।
तो उनका कहना था नहीं, हमारे लिए कंपलसरी है। और कंपलसरी इसलिए है कि जब भारी उतार चढ़ाव है उस समय आप ट्रेड लेंगे तो आपका पैसा फास्ट और बहुत ज़्यादा बनेगा, अगर आप सही गए तो।
हम्म। हम्म। सही गए तो।
सही गए तो।
करेक्ट।
सही कौन जा सकता है? या तो आपके पास बहुत स्किल्स हो या आपके पास बहुत पैसा हो,
जी। करेक्ट।
तो आपकी ताकत है।
तो आप ताकत है।
सबको पता है कि क्रूड जब जीरो आया माइनस आया तो ये अल्टीमेटली वापस पच्चीस पचास पचहत्तर सौ होना है, करेक्ट।
यस, यस, करेक्ट।
लेकिन उस समय आपकी ताकत है क्या उतना पैसा लगा के खड़े रहने की?
पैसा है। यस।
सो अगर आपकी ताकत है और आपकी वो स्किल्स है तब तो ये मार्केट आपके लिए बहुत बढ़िया है वॉलेटाइल, क्योंकि आपको 300-300 पॉइंट बाकी तो ऊपर नीचे होने में तीन दिन लग जाए फिर भी होना हो।
हम्म। हम्म। करेक्ट, करेक्ट।
आज तीन घंटे में 300 पॉइंट ऊपर नीचे हो रहा है, तीन घंटे भी नहीं लग रहे, तीस मिनट में हो रहा है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो क्या आप उतने स्किलफुल हैं?
हम्म।
क्या आपको इतनी पैसे की ताकत है कि 300 ऊपर नीचे हो जाए, 400 ऊपर नीचे हो जाए, मेरा स्टॉप लॉस ट्रिगर नहीं करूंगा, मैं खड़ा रहूंगा?
करेक्ट।
अगर वो दोनों नहीं है तो फिर आपका काम नहीं है, फिर ये बड़े लोगों का काम है।
हम्म। राइट।
तब बाहर से देखो पिक्चर, शूटिंग करने की कोशिश मत करो, <laughs> क्योंकि एक्टिंग करेंगे बहुत ख़राब एक्टिंग करेंगे, हमको पता है हम कितने अच्छे एक्टर हैं, ठीक है ना।
हम्म। करेक्ट।
<laughs> सो इसलिए बेहतर है कि जो अच्छी एक्टिंग कर रहा है उसके लिए ताली बजाएं।
एब्सोल्युटली। जी।
सो, इसलिए अगर आप ये दोनों चीज़ नहीं कर सकते तो शांति से रहें, पहली चीज़। दूसरी चीज़, फॉरगेट डेली सेटलमेंट, इंट्राडे में भी क्या हो रहा है आपको हमको सबको पता है कि ये रोज़ नहीं होने वाला है।
हम्म। करेक्ट। हम्म।
दो चार पाँच सात दिन बाद जब भी हो मार्केट सेटल हो जाएंगे, कहीं नहीं जा रहा ना। ऐसा थोड़ी कि ये हफ्ता आखिरी दिन है, आज आखिरी दिन है, कल मार्केट नहीं खुलेंगे।
सही बात है। सही बात।
सो, अगर आपने पैसे बचा के रख लिए तो आपको फिर ट्रेड का मौका मिला। प्रॉब्लम क्या है दीप? प्रॉब्लम ये सबको ये लगता है कि इतने वोलेटाइल मार्केट में मैं ले लूँ जल्दी से बढ़ जाएगा या जल्दी से घट जाएगा, एक ट्रेड लूँ फटाफट पैसे आ जाएंगे।
हम्म।
अब फटाफट पैसे आने में जाते भी फटाफट है ना।
यस।
तो आपको फटाफट पैसे कमाने की अगर इच्छा है तो इन दो सवालों के जवाब आपके पास होने चाहिए। क्या आप में, आपके पास उतनी स्किल्स, उतना समाज, उतना दिमाग है, और दूसरा क्या आपकी उतनी ताकत है रिस्क लेने की?
जी। हम्म।
अगर इन दोनों सवाल का जवाब हाँ है तो ये मार्केट आप ही के लिए और किसी के लिए है ही नहीं, आप ही करो।
करेक्ट। एंजॉय करिए, बिल्कुल।
और अगर इन दोनों का में से एक का भी जवाब ना आए तो शांति से पिक्चर देखो, कुछ मत करो।
जी, होने दीजिए।
ये बहुत क्लियर है, क्योंकि आ, मतलब फॉरगेट मतलब किस मेरे लिए भी किसी के भी लिए इस तरह का मार्केट प्रेडिक्ट करना बहुत मुश्किल काम है। कब कौन सी खबर आएगी? अब कई लोग आप तो बोल रहे थे सत्रह चार सौ नहीं जाएगा।
पता नहीं।
हाँ जी नहीं जाएगा, नीचे नहीं तोड़ेगा क्योंकि डेटा वैसा दिख रहे थे।
हम्म। करेक्ट।
लेकिन उसके साथ साथ मैं ये भी बता रहा हूँ कि अगर कोई भी खबर आ गई तो किसी भी तरफ जा सकता है और अब भी यही होगा। आज हम जितना एनालिसिस करेंगे लेकिन खबर कभी भी कुछ भी आ गई तो वो मुश्किल है। तो ये ट्रेडर्स के लिए रहा है। इन्वेस्टर्स का जहाँ तक सवाल है, दो स्ट्रेटेजी है। पैसा लगाने के लिए आप जल्दबाजी ना करें क्योंकि आपको दो चीज़ों से जूझना है, एक रशिया यूक्रेन और दूसरे अमेरिका की बढ़ती हुई ब्याज दरें।
जी।
इनफैक्ट अगर आपको वापस ऊपर के लेवल पे थोड़ा मिले, अगर आपको प्रॉफिट है, हल्का होकर आप कैश रखें ताकि कोई भी एक झटका मिले, उस झटके में खरीदने के लिए आपके पास पैसे होने चाहिए।
हम्म। हम्म। करेक्ट।
तो थोड़ा थोड़ा ऊपर में हल्के होते जाइए, जैसे जैसे भाव आता है या थोड़ा प्रॉफिट बनता है और नीचे में वापस आप एंट्री करने के लिए जगह रखिए। ये इन्वेस्टर की स्ट्रेटेजी है। और ट्रेडर्स के लिए तो मैं ऑलरेडी बात कर ही चुका हूँ।
बिल्कुल ठीक है। हाँ।
पहला आपका पार्ट सवाल का जो था आज एक्सपायरी के हिसाब से, हाँ एक्सपायरी के, अब किसको पता है एक्सपायरी बहुत दूर है, साढ़े तीन बजे है, छः घंटे या छः मिनट में मार्केट ऐसा ऊपर नीचे।
वॉलेटिलिटी में वीकली एक्सपायरी भी आ गई। हाँ। <laughs> छह घंटे। नहीं निकल
आपने कल देखा किस तरह से छः मिनट में पूरा 200 पॉइंट निकल गया, किस तरह वापस खबर आई तो 100 पॉइंट नीचे से ऊपर आ गया।
इमीडिएटली। हम्म। करेक्ट सर। जी।
मतलब ही नहीं है दीप, क्यों खाली लेवल्स ध्यान में रखें, स्टॉप लॉसेस ध्यान में रखें, टारगेट ध्यान में रखें, रेंज ध्यान में रखें। बाकी न्यूज़ क्या आएगी, किसको आएगी, कितनी आएगी, अच्छी आएगी, ख़राब आएगी, कौन जाने। आज दोनों बोलते कि हम नहीं लड़ रहे हैं, कौन जाने अमेरिका बोलते नहीं लड़ाई तो होके रहेगी जा। खाली बाइडन साहब इतना ही बोले लड़ेंगे तो हैं ही, कुछ भी कर लो, ये तो पक्का है।
हम्म। हो सकता है।
जो नहीं पता उसमें क्यों दिमाग लगाना।
चलिए <laughs> ठीक है, तो जो हमारे हाथ में नहीं है वो नहीं है, बट स्ट्रैटेजी तो है सर। बताएं फिर कहां पर रखनी नजर?
ग्लोबल मार्केट्स मैंने न्यूट्रल रखे हैं।
जी।
न्यूट्रल से हल्के से नेगेटिव मान ले, भले रिकवरी हुई तो आप आ, खुश हो सकते हैं, लेकिन रिकवरी में खुश होने की बात इसलिए नहीं कि ब्याज दरें तो बड़ी <laughs> धीमे धीमे बढ़े, उसमें शॉर्ट कवरिंग हो जाए वो एक अलग बात है।
हाँ। जी।
न्यूट्रल ही है। एफ आई के संकेत नेगेटिव हैं, बहुत बुरे नहीं है लेकिन ख़राब तो हैं ही। घरेलू फंड्स के संकेत पॉजिटिव साइड पर हैं। वायदा कारोबार के सेंटिमेंट के और ट्रेंड के तीनों संकेत, उसमें वायदा कारोबार और ट्रेंड मैंने न्यूट्रल रखा है। सेंटिमेंट मैंने थोड़ा कोशिश सावधानी बना रखा है क्योंकि दोनों तरफ के मुंह आपको आते दिख रहे हैं। सपोर्ट जोन सत्रह हज़ार एक सौ पचास, सत्रह हज़ार दो सौ पचास, ये सौ पॉइंट की रेंज सपोर्ट के तौर पर। दीप आज मैंने रेंज थोड़ी सी सौ पॉइंट की रखी क्योंकि जिस तरह की वॉलेटिलिटी इंट्राडे में हो रही है रेंज थोड़ी बढ़ानी पड़ रही है।
जी।
इसके नीचे सत्रह हज़ार पचास, सत्रह हज़ार एक सौ है। सत्रह हज़ार के नीचे जाने पर हम फिर से ख़राब हो जाएंगे, अदरवाइज एक बार सत्रह हज़ार को होल्ड करने की कोशिश नीचे की तरफ होनी चाहिए nifty की। ऊपर सत्रह चार सौ पचास, सत्रह पाँच सौ हल्की फुल्की रुकावट है, इसके पार निकलना मुश्किल होगा, निकल कर टिके तो सत्रह पाँच सौ पचहत्तर, सत्रह छः सौ पच्चीस फाइनल टारगेट बनता है इस रिकवरी का, उसके बाद रिव्यू करेंगे।
यस सर।
सो ब्रॉडली रेंज आपकी सत्रह हज़ार, सत्रह हज़ार छः सौ निकल कर आती है nifty पर, तीन तीन सौ पॉइंट दोनों तरफ ब्रॉडली समझ लीजिए, ये आपके लिए रेंज है। ठीक है, अब आइए बैंक nifty, यहाँ रेंज निकालना थोड़ा मुश्किल हो रहा है क्योंकि नीचे सपोर्ट काफ़ी दूर आते दिख रहे हैं, फिर भी सैंतीस तीन सौ पचास, सैंतीस पाँच सौ को एक बार आप तुरंत सपोर्ट मान लें जोन के तौर पर बढ़ा, और छत्तीस नौ सौ, सैंतीस हज़ार पचास, ये आपके लिए खरीदारी की एक रेंज हो सकती है जहाँ तक आप जाएं देख सकते हैं।
ठीक है सर। हम्म। जी।
ऊपर में अड़तीस चार सौ, अड़तीस छः सौ, कल भी हमने यही रेंज दी थी, अड़तीस छः सौ का स्टॉप लॉस दिया था, शॉर्ट साइड पर ट्रिगर नहीं हुआ।
जी।
आज भी अड़तीस चार सौ, अड़तीस छः सौ पहली रुकावट की रेंज है, इसको पार किया तो अड़तीस हज़ार सात सौ पच्चीस, अड़तीस हज़ार नौ सौ पच्चीस वो रेंज है जहाँ पर आपको प्रॉफिट बुकिंग, बिकवाली सब कुछ करना चाहिए। ये
अंडरस्टूड, ठीक है। trading के लिए कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स देखेंगे?
लेवल्स में सपोर्ट के लिहाज से nifty में देखिए आप बंद हुए सत्रह हज़ार तीन सौ पच्चीस पर। पहला सपोर्ट सत्रह हज़ार दो सौ पैंसठ, सत्रह हज़ार दो सौ पंद्रह, सत्रह एक सौ पचास, एक सौ, सत्रह हज़ार पचास, ये फाइनल सपोर्ट है। इसके नीचे फिर सीधा दो सौ पॉइंट ढंग का बीच में कोई है नहीं, है नहीं बीच में सत्रह हज़ार छोटा सा मान सकते हैं साइकोलॉजिकली, अभी तक नहीं है, नया बन जाए तो अलग बात।
सीधा 200 पॉइंट का आप देखा रहे नहीं है,
देखो सपोर्ट और रेजिस्टेंस भी नए नए भी बनते हैं, ये जो हम बता रहे हैं पास्ट डेटा के बेसिस पे बता रहे हैं, कई बार नए भी बनते हैं तो हो सकता है सत्रह हज़ार बन जाए, लेकिन अभी के लिए सत्रह हज़ार पचास के बाद सीधा दो सौ पॉइंट नीचे सपोर्ट आता है, ये आप ध्यान में रखें।
करेक्ट, रीसेंट है, करेक्ट सर,
ऊपर की तरफ सत्रह हज़ार तीन सौ पच्चीस पर आप बंद हुए, सत्रह तीन सौ पचहत्तर, सत्रह हज़ार चार सौ पचास, पाँच सौ, पाँच सौ पचहत्तर और छः सौ पच्चीस, ये छोटे टारगेट है चार पाँच ही, जिनके लिए आपको टा, मतलब टारगेट तो बड़े ही हैं, लेकिन लेवल्स ऊपर की तरफ छोटे थोड़े कम हैं, नीचे की तरफ थोड़े से ज़्यादा है। बैंक nifty सैंतीस हज़ार नौ सौ पचास पर आप बंद हुए, सैंतीस सात सौ पचास पहला सपोर्ट है, इसके बाद सैंतीस पाँच सौ पचहत्तर और सैंतीस पाँच सौ। असली कमजोरी सैंतीस पाँच सौ के नीचे शुरू होगी फ्रेश, जितने अभी है <coughs> माफ़ कीजिएगा, जितने अभी हैं उतने हैं। इसके बाद सैंतीस हज़ार तीन सौ पच्चीस और सैंतीस हज़ार एक सौ पचास, सैंतीस हज़ार पचास ये लेवल है। उम्मीद यह है कि इसके नीचे हम जाएंगे नहीं, खाली हैंडी इसलिए आपको रखना है कि कोई ख़राब खबर आ जाए, बहुत गिर जाए तो छत्तीस नौ सौ, छत्तीस आठ सौ पच्चीस ये दो और इम्पोर्टेंट सपोर्ट आपके लिए बन जाएंगे बैंक nifty पर।
करेक्ट,
ऊपर
रेजिस्टेंस
उनचालीस हज़ार तक की जगह है, ऐसे में अड़तीस हज़ार दो सौ, अड़तीस हज़ार तीन सौ पचास दो पहले सपोर्ट है, अड़तीस चार, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, ये तीन जो जो रेंज दी ना अड़तीस चार सौ से अड़तीस छः सौ की, वो यहाँ पर निकल कर आ रही रुकावट के लेवल।
जी।
और अड़तीस हज़ार सात सौ पच्चीस, अड़तीस हज़ार आठ सौ पचास और अड़तीस हज़ार नौ सौ पच्चीस ये फाइनल टारगेट ऊपर की तरफ के बनते हैं। उनचालीस हज़ार के ऊपर जब जब गए बिकवाली आई, क्लोजिंग करने में मुश्किल आती है, तो उनचालीस हज़ार के आसपास कभी भी मिले, कितनी भी अच्छी खबर पे मिले तो भी वहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग एक बार करनी चाहिए।
करनी चाहिए, ठीक है सर, अंडरस्टूड। कल का जो एक्शन हुआ है इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बदलाव हुए हैं सर पीसीआर एफआईएस की या वैसे ही हैं?
इंटरेस्टिंग है दीप कि एफ I की तरफ से इंडेक्स लॉन्ग पोजीशन लगातार बढ़ रही है, चौवन से पचपन परसेंट, एक ही परसेंट बढ़ी लेकिन कम नहीं हुई।
बढ़ रही है जी।
इसका मतलब ये कि इंडेक्स को लेकर एफ I बहुत बेरिश नहीं है, जो कुछ उनको बेचना है खाली स्टॉक ही बेचना है, तो कम से कम एफ I यहाँ पर पॉजिटिव हैं, ये आप कह सकते हैं।
हम्म
पुट कॉल रेशो कल भी बढ़ा नहीं, एक का थोड़ा तीन बेसिस पॉइंट घट कर ही आया, लाइट है, कंफर्टेबल है, कोई चिंता की बात नहीं है।
जी
बाज़ार ओवरबोट नहीं है, ओवरसोल्ड नहीं है, बैलेंस्ड है पोजीशन के लिहाज से दोनों तरफ, विक्स में भी कोई बदलाव नहीं। तो बेसिकली कल तीनों में कोई खास बदलाव है नहीं। पोजीशन एफ I की एक परसेंट बढ़ना, तीन बेसिस पर पुट कॉल रेशियो, मतलब कल का सेशन आप ऊपर नीचे करके वहीं के वहीं हो गए, डेटा में कोई खास बदलाव।
वही। जहाँ शुरू है वहीं पे ख़त्म हो गया।
आप देखो ना, बंद भी तो पच्चीस पॉइंट ही नीचे हुए हैं।
करेक्ट, हार्डली
सो कल का सेशन है एक तरह से आप देखो कि एक्चुअल कंसोलिडेशन वाला जो आप बोलते हैं ना वो था, दोनों तरफ के ट्रेड भी मिले आपको और डेटा में कोई बदलाव
वो था। हम्म, ठीक है। अब आज क्या करना है, क्योंकि वीकली एक्सपायरी का भी थोड़ा एक फैक्टर रह सकता है, तो मौजूदा दिन की पोजीशन से क्या करें आज?
नहीं। स्टॉप लॉस कल भी सत्रह दो सौ दिया था दीप, आज भी सत्रह दो सौ सेम रखना है आपको, कोई बंद कल सत्रह दो सौ नहीं आपका ट्रिगर हुआ, आज भी वहीं पर रखिए सवा सौ पॉइंट नीचे, ठीक है।
ओके, नो नो चेंज। हाँ, ओके
आ, बैंक nifty में जरूर कल इंट्राडे वाला आ, ये ट्रिगर हुआ होगा आपका स्टॉप लॉस, कल कल का वो स्टॉप लॉस ट्रिगर हो गया कल। आज मैं छोटा दे रहा हूँ सैंतीस सात सौ, मुझे ज़्यादा दूर देना नहीं है, ट्रिगर होए तो हो।
जी,
एक्चुअली दो दिन से मैं देख रहा हूँ छोटा स्टॉप लॉस दे रहा हूँ इंट्राडे में, और वो इंट्राडे में ट्रिगर कर रहा है सौ डेढ़ सौ पॉइंट से।
तो थोड़ा बढ़ाना चाहिए।
तो आज अगर उस हिसाब से देखो, लॉजिक तो ये कहता है कि सैंतीस पाँच सौ का देना चाहिए ऑनेस्टली, लेकिन मेरे को ज़्यादा रिस्क नहीं देनी है।
हम्म जी, हम्म हम्म
भले एक बार ट्रिगर हो जाए लेकिन रिस्क रखना, क्योंकि क्या गया तो बहुत जोर से जा सकता है, वो डर है एक्चुअली, इसलिए मैं छोटा दे रहा हूँ।
जोर से जा सकते हैं। करेक्ट सर,
अगर जिसको रिस्क लेने की कैपेसिटी है वो सैंतीस पाँच सौ का रखे, नहीं तो सैंतीस सात सौ क्लोजिंग आपका सैंतीस पाँच सौ ही रहेगा। इंट्राडे आपको जिस हिसाब से रखना है रख लीजिए। nifty में तो ये तो हो गया आपका लॉन्ग पोजीशन का। अब शॉर्ट पोजीशन में कल वाले सेम है दीप, सत्रह पाँच सौ पच्चीस इंट्राडे था, आप सत्रह चार सौ नब्बे से घूम गए, बच गए।
शॉर्ट जी बिल्कुल,
सत्रह छः सौ क्लोजिंग दूर है, यही रहेगा।
ओके।
हाँ तीन सौ है नहीं इसके नीचे हाँ।
<laughs>
डंग डांग का, आ, फिर मतलब नहीं है।
हम्म
बैंक nifty सेम कल वाले अड़तीस छः सौ था, कल अड़तीस चार सौ पच्चीस से आप घूम गए, यही इंट्राडे यही closing.
हम्म ये इंट्राडे ठीक है।
So basically bank Nifty में सैंतीस पाँच सौ अड़तीस पाँच सौ ये हज़ार पॉइंट की रेंज दिखा रहा है।
हम्म
इसके किसी एक तरफ बंद होगा तो डायरेक्शन चेंज होगा।
हम्म
nifty में सत्रह हज़ार दो सौ, सत्रह हज़ार चार सौ क्लोजिंग बेसिस पे दिखा रहा है। पिछले चार दिन में तीन दिन, खाली एक दिन वो छोड़ दो जो आप सत्रह हज़ार के नीचे बंद हुए, तो आप देखो सत्रह तीन सौ पचास, सत्रह तीन सौ पचहत्तर, सत्रह तीन सौ पच्चीस यही आके बंद हो रहे हैं।
यस, हम्म
एक एक्सेप्शनल दिन था, तो इसलिए मैं देख रहा हूँ कि सत्रह दो सौ के नीचे बंद होता है तो थोड़ा और ख़राब हो जाएंगे, सत्रह चार सौ के ऊपर बंद होता है तो सत्रह छः सौ तक जाने की कोशिश करेंगे। इंटरेस्टिंग, आज की क्लोजिंग बड़ी इंटरेस्टिंग है, देखते हैं कहाँ होती है।
ठीक है सर, तो चलिए ये है आपके लिए मौजूदा पोजीशंस की बात। अब नई पोजीशंस पे आते हैं।
एग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए खरीदारी करने की राय है nifty पे, और स्टॉप लॉस वही है कल वाला सत्रह हज़ार दो सौ।
जी
टारगेट जो आपके बनेंगे सत्रह हज़ार तीन सौ पचहत्तर, सत्रह हज़ार चार सौ पचास, दो छोटे टारगेट। मीडियम टारगेट होगा सत्रह हज़ार चार सौ नब्बे का, सत्रह पाँच सौ हटा दीजिए, चार सौ नब्बे काफ़ी है, दस पॉइंट ऊपर का नहीं है। सत्रह पाँच सौ मीडियम टारगेट है, और उसके बाद के जो टारगेट बनेंगे सत्रह हज़ार पाँच सौ पचहत्तर, छः सौ, छः सौ पच्चीस। ये सत्रह हज़ार पाँच सौ पचहत्तर से सत्रह हज़ार छः सौ पच्चीस के जो फाइनल टारगेट है, यहाँ पर आपको प्रॉफिट बुकिंग और बिकवाली करनी चाहिए। और इसीलिए बेचने की रेंज जो है दीप कल भी वही थी सत्रह चार सौ पचहत्तर से सत्रह छः सौ की, आज भी वही है।
आज भी वही है। ओके
कल सत्रह चार सौ नब्बे से घुमा, बेचने की रेंज पे बिल्कुल परफेक्ट वहीं से घुमा है, आज भी वहीं रखना है सत्रह चार सौ पचहत्तर से सत्रह छः सौ।
जी,
ध्यान सिर्फ ये रखना है, अगर आपको मल्टीपल लॉट्स बेचने हैं तो चार सौ पचहत्तर से शुरू हो जाए, अगर आपको कम बेचने तो 600 तक का इंतज़ार करें, मौका मिला तो ठीक, नहीं तो आपकी किस्मत है ना।
हम्म
तो सत्रह हज़ार चार सौ पचहत्तर, सत्रह हज़ार छः सौ परफेक्ट शॉर्ट रेंज है, सत्रह छः सौ पचास का होगा आपका स्टॉप लॉस। नीचे के जो टारगेट बनेंगे दीप, वो होगा पहला सत्रह चार सौ पचास, फिर सत्रह तीन सौ पचहत्तर, तीन सौ पचास, दो सौ पचहत्तर, दो सौ, एक सौ पचास और एक सौ तक के टारगेट के लिए बिकवाली करनी है। टारगेट सत्रह हज़ार एक सौ तक के खुलते हैं धीमे धीमे, तो आप अपने हिसाब से देखकर बिकवाली करें। जी।
अंडरस्टूड। चलिए, तो ये है आपके लिए nifty पर राय। Bank Nifty sir.
Bank Nifty रह गया, बताना है?
हाँ सर।
<laughs> ठीक है, बैंक निफ्टी में खरीदारी करने की राय है एग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए। छोटा स्टॉप लॉस सैंतीस सात सौ, अगर इसके नीचे खुले तो थैंक यू वेरी मच कर दें, और अगर आपको बड़ा लगाना है तो सैंतीस पाँच सौ जो मैं आपको बता ही चुका हूँ। स्टॉप लॉस आप अपनी मर्जी से लगाएं। टारगेट अड़तीस हज़ार दो सौ, अड़तीस हज़ार तीन सौ पचास, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, अड़तीस हज़ार सात सौ पच्चीस, अड़तीस हज़ार आठ सौ पचास और अड़तीस हज़ार नौ सौ पच्चीस। बाकी के ये सारे के सारे टारगेट हैं। बेसिकली उनचालीस हज़ार तक की यात्रा आपको करनी है बैंक निफ्टी में, ये सारे लेवल्स।
हम्म हम्म
जो लोग शॉर्ट करना चाहते हैं, दीप कल शॉर्ट करने की राय हमने थोड़ी ऊपर दी थी,
हम्म
अड़तीस आठ सौ उनचालीस हज़ार के आसपास।
जी।
आप मैंने आज मैंने शॉर्ट करने की रेंज नीचे ले आया हूँ।
नीचे ले आए।
कल हम अड़तीस पाँच सौ पार नहीं किए, सो अड़तीस पाँच सौ से मूड बनाना है।
जी। ओके।
मैं बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हूँ बेचने के लिए अड़तीस सात सौ पच्चीस और अड़तीस आठ सौ पचास पर, वो बहुत परफेक्ट लेवल अगर मिले तो।
ओके।
आज अड़तीस पाँच सौ से मूड बनाइए, पाँच सौ, छः सौ, सात सौ पच्चीस, आठ सौ पचास, स्टॉप लॉस दूर दिया है दीप उनचालीस हज़ार। देखो बेचने की राय अड़तीस पाँच सौ पे, स्टॉप लॉस उनचालीस हज़ार है, क्योंकि इस जब अड़तीस पाँच सौ को पार करेगा तो वो कहाँ रुकेगा, छः सौ पे, सात सौ पच्चीस पे, आठ सौ पचास या नौ सौ पच्चीस तक, ये उस समय के मूड माहौल से पता चलेगा।
हम्म हम्म
इसलिए मैं रेंज स्टॉप लॉस दूर का दे रहा हूँ। तो स्टॉप लॉस उनचालीस हज़ार का है। टारगेट जो बनेंगे अड़तीस हज़ार चार सौ, अड़तीस हज़ार दो सौ के, अड़तीस हज़ार पचास, सैंतीस नौ सौ पचास मीडियम टारगेट और फाइनल टारगेट सैंतीस सात सौ पचास, सैंतीस पाँच सौ पचहत्तर और सैंतीस पाँच सौ के। तो देखिएगा लेवल जब भी मैं देता हूँ तो उसमें दिमाग अप्लाई करके देता हूँ, उसके बाद भी गलत हो जाए वो अलग बात है।
मेरे को एक्चुअली इस पर एक सवाल भी पूछना था सर।
<laughs>
मैं सोचा जब डेटा आएगा तब पूछेंगे, बट क्योंकि आप लेवल्स की अभी ये बात कर रहे हैं, आ, कल जो ढाई बजे का डेटा था वॉलेटिलिटी से पहले और फिर आखिरी एक घंटे में कुछ वैसे बदलाव हुए हैं या अभी भी वैसा बुलिश व्यू बन सकता है?
जी। हम्म हम्म बन सकता है कुछ बदलाव, डेटा में कुछ नहीं हुआ दीप।
अच्छा,
आप मैं वही तो कह रहा हूँ, आप देखो ना सेम डेटा है ना, न पुटकॉल रेशियो आपका बदला है, न इंडेक्स लॉन्ग बदली है।
सेम डेटा है, तो उस समय जो वॉलेटिलिटी आई उससे ज़्यादा बदलाव इधर नहीं हुआ,
नहीं, उसमें क्या था कि जो लोगों ने फ्रेश पोजीशन बनाई होगी उन्होंने कम कर ली उस वक्त।
हम्म कम कर लिया
अगर समझो आपने लॉन्ग बनाई है तो भी आपको लग रहा है खराब खबर आ रही, जल्दी बेचो बेचो बेचो, या आपने शॉर्ट बनाई तो भी आपको लगा रहे वाह किस्मत खुल गई, कहाँ तो सत्रह पाँच सौ पे क्लोजिंग हो रही थी, अचानक से हमको ढाई सौ पॉइंट नीचे मिल गया, दो सौ नीचे मिल गया, काट लो काट लो।
हम्म जी यस हम्म
सो और वैसे भी एक चीज़ और ध्यान में रखने वाली बात है, और वो ये है कि जनरली मार्केट के आखिरी एक डेढ़ घंटे में अगर आपका ये होता है एक्शन रिवर्स, तो वहाँ नई पोजीशन नहीं बनती, वहाँ पोजीशन जनरली कटती है, क्योंकि आपको नई पोजीशन बनाने का मन सुबह ज़्यादा होता है, दोपहर डे ट्रेडर्स को दोपहर के बाद अपना ख़त्म करने का मन ज़्यादा होता है।
हम्म हम्म कटती है, अंडरस्टूड। हम्म खत्म करने का बनना, करेक्ट सर।
सो इसलिए कल जो हुआ है उसमें पोजीशन घटी है, बनी नहीं है।
हम्म बनी नहीं है इसलिए ऐसे, ठीक है सर। बैन लिस्ट में ऑफकोर्स बदलाव हुआ है, बीएचईएल भी अब बैन से आ गया, तो लगातार धीरे धीरे स्टॉक्स बैन में आ रहे हैं। आज के लिए एस्कॉर्ट्स, हाँ वही बाहर आया, बीएचईएल बाहर आया, तो तीन ही बचे हैं आज के लिए सिर्फ, एस्कॉर्ट्स, इंडिया बुल्स और सेल जो आज बैन लिस्ट में होंगे।
नहीं, बाहर आया है भेल। हाँ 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 हम्म हम्म
अच्छा, डेटा बताएं सर, कैश में तो सेलिंग है एफआईएस की, बट दो दिनों से हम देख रहे हैं स्टॉक और इंडेक्स फ्यूचर्स में थोड़ा एक्शन दिखा रहे हैं।
हम्म इसीलिए आप देखिए कि धीमे धीमे इंडेक्स में नेट लॉन्ग पोजीशन एफआईएस की बढ़ रही है।
जी।
साढ़े पाँच सौ करोड़ के इंडेक्स खरीदे हैं, पाँच सौ करोड़ के स्टॉक्स खरीदे हैं और दोनों में ओपन इंटरेस्ट बढ़कर आया है। तो इसका मतलब क्लियर कट है कि हल्की फुल्की खरीदारी और लॉन्ग पोजीशन हुई है। लेकिन कैश मार्केट में बिकवाली बरकरार है उन्नीस सौ करोड़ की, तो आंकड़ा कोई बहुत रिलीफ वाला नहीं है।
हम्म
स्टॉक स्पेसिफिक बिकवाली है और वो भी कैश में, तो अच्छा संकेत तो नहीं है। तो इसलिए कल जब आप पूछ रहे थे दो बजे, तो हम ये कह रहे थे कि अल्टीमेटली जब ये ट्रिगर्स नहीं होंगे तो आपको वापस वही दो ट्रिगर पे ट्रेड करना है, अमेरिका और एफ आई एस, और वहाँ पर अभी भी पूरा कंफर्ट है नहीं।
हम्म
लोकल फंड्स ने अपने हिसाब से ठीक खरीदारी की, ग्यारह सौ अस्सी करोड़ की, ठीक है उनके हिसाब से, तो डेटा मिले जुले हैं वायदा कारोबार में।
हम्म
आ, जो बड़े सपोर्ट की रेंज की जो हम बात करें दीप, वो सत्रह हज़ार है नीचे, सत्तावन लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट हाईएस्ट है, और ऊपर में सत्रह हज़ार पाँच सौ पर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है छिहत्तर लाख शेयरों का। तो सत्रह चार सौ सत्रह पाँच सौ की रेंज आपके लिए रुकावट का काम करेगी। सत्रह चार सौ पर पैंतालीस लाख शेयर है कॉल्स में, सत्रह पाँच सौ पर छिहत्तर लाख शेयर कॉल्स में, तो ये आपके लिए कंजेशन जोन है। सपोर्ट के लिहाज से सीधा सत्रह हज़ार के आसपास सपोर्ट है, उसके पहले कोई ढंग ढंग का सपोर्ट है नहीं। सत्रह हज़ार तीन सौ मेक और ब्रेक लेवल है, जहाँ बराबर पोजीशन बनी हुई है पच्चीस सत्ताईस लाख शेयरों की पुट और कॉल में, तो सत्रह तीन सौ के ऊपर हैं आप अच्छे हैं, पच्चीस एक पॉइंट कम भी हो जाएं तो ठीक ही है, सत्रह तीन सौ के नीचे हैं तो ख़राब है। आ, खुलेंगे हम सत्रह हज़ार तीन सौ पचहत्तर सत्रह हज़ार चार सौ पच्चीस की रेंज में, वहाँ टाइम पास करेंगे कली की तरह, और टाइम पास करने के बाद डिसाइड करेंगे हमें सत्रह चार सौ पचहत्तर सत्रह पाँच सौ जाना है या वापस तीन सौ पच्चीस तीन सौ आना है।
राइट हम्म
तो बेसिकली तीन सौ पचहत्तर चार सौ पच्चीस में खुल के पचहत्तर पॉइंट इधर पचहत्तर पॉइंट उधर, ये टाइम पास चलेगा।
ओके <laughs> कुछ नहीं होने वाला।
हाँ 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 ये निफ्टी आइए बैंक निफ्टी अड़तीस हज़ार में एक और ब्रेक लेवल है, अड़तीस हज़ार के पुट पर ग्यारह लाख शेयर है, कॉल्स में चौदह लाख शेयर है।
ठीक है, बैंक निफ्टी
नीचे की तरफ फिर सीधा सपोर्ट आपका सैंतीस पाँच सौ पर है, ऊपर में अड़तीस पाँच सौ पार करना मुश्किल होगा। छब्बीस लाख शेयरों का भारी भरकम ओपन इंटरेस्ट है कॉल्स में, वो आपके लिए रुकावट का काम करेगा। अड़तीस चार सौ अड़तीस पाँच सौ के आसपास आए तो प्रॉफिट बुक करना है, सैंतीस पाँच सौ के आसपास आए तो हल्की फुल्की खरीदारी, ये डेटा दिखा रहा है, रेंज वाले मामला है।
तो रेंज वाला ही मामला। ठीक है सर, चलिए ये है आज की पूरी स्ट्रैटेजी आपके लिए, इंपॉर्टेंट लेवल्स और डेटा का विश्लेषण। आइए फिर बता दें आपको कौन से स्टॉक्स हैं जहां पर आपको आज एक्शन बनते हुए दिखेगा और साथ ही ब्रोकरेजेस क्या कह रहे हैं। देवांशी, वरुण और साथ ही आशीष हैं तैयार। मॉर्निंग देवांशी, बताएं आज के ट्रिगर्स और खबरें।
गुड मॉर्निंग दीपांशु। आज सबसे पहले निफ्टी में नेस्ले इंडिया इसके नतीजे आएंगे और वायदा बाजार में अंबुजा सीमेंट के नतीजे आते हुए दिखेंगे। इसके साथ ही सरकार आज हाइड्रोजन पॉलिसी जारी करेगी, ये ऊर्जा मंत्री का बयान था। इस पर फोकस कीजिए क्योंकि कई सारे स्टॉक्स हैं जैसे कि बीएचईएल, गेल है, एलएनटी है, इस पर नजर रखेगी।
इसके साथ ही पंजाब एंड सिंध बैंक, जहां पे आज बोर्ड की बैठक होने वाली है, सरकार को 4600 करोड़ जो है वर्थ के शेयर्स इशू किए जा सकते हैं। और इसके साथ ही कई सारी कंपनीज हैं जो आज एक्स डिविडेंड ट्रेड करेगी, तो आपको काफ़ी सारे एडजस्टमेंट्स दिखेंगे। वायदा बाजार में नालको यहाँ पे तीन रुपये प्रति शेयर का डिविडेंड था, एनएमडीसी करीब पौने छः रुपये का डिविडेंड था, एचएएल छब्बीस रुपये का डिविडेंड था, एफएसएल और एमजीएल में भी आज आपको एक्स डिविडेंड जो एडजस्टमेंट्स हैं वो ट्रेड करते हुए दिखेंगे। शॉफलर इंडिया, इसके कल नतीजे आए थे और बहुत ही दमदार नतीजे आते हुए दिखे हैं। जो आय है वो बीस परसेंट बढ़ी है, कामकाजी मुनाफे में पच्चीस परसेंट तक की बढ़त है, मार्जिन नाइनटीन परसेंट पे क्लॉक इन किए हैं, एटीन परसेंट से बढ़कर, और मुनाफा भी इस बार चौंतीस परसेंट तक बढ़ता हुआ दिखा है। सोलह रुपए प्रति शेयर का डिविडेंड भी जारी किया है। स्पिक के भी काफी अच्छे नतीजे आए हैं, आय इस बार करीब पंद्रह परसेंट बढ़ी है, कामकाजी मुनाफा लगभग पौने पांच गुना बढ़ता हुआ दिखा है और मार्जिन आप देखिए तीन परसेंट थे केवल, वहां से बढ़कर तेरह परसेंट पे इस बार आते हुए दिखे और जो मुनाफा है वो भी नौ गुना बढ़ता हुआ दिखा है, साढ़े छह करोड़ के आसपास से वहां से बढ़कर सिक्सटी करोड़ का जो मुनाफा है वो कंपनी क्लॉक इन किया है। तो इसके चलते आज ये दोनों स्टॉक्स पर नजर रखें।
ओके, तो नतीजे कुछ जो फाइनल सेट हैं, आज भी कुछ नंबर्स आने वाले हैं और साथ ही ट्रिगर्स। वरुण मॉर्निंग बताएं आज की खबरें क्या कह रही हैं?
गुड मॉर्निंग दीप। तो सबसे पहले वेदांता, इस कंपनी ने क्लेरिफिकेशन दिया है। दरअसल कल कुछ न्यूज़ आर्टिकल्स चल रहे थे जो कि कह रहे थे कि फॉक्सकॉन के साथ इन्होंने करार किया है सेमीकंडक्टर के लिए। तो वेदांता का कहना है कि ये जो करार है वो दरअसल वेदांता की होल्डिंग कंपनी ने किया है, ना कि वेदांता ने डायरेक्टली किया है। तो एक क्लेरिफिकेशन इन्होंने दिया है। इसके अलावा विप्रो एबीबी से करीब 1100 करोड़ के ऑर्डर्स जो है वो इस कंपनी को मिले हैं, तो इसके चलते यहाँ नजर रखिएगा। हाइकिल, इनका तलोजा में एक यूनिट है और यहाँ पे महाराष्ट्र पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने इस यूनिट को बंद करने के आदेश दिए हैं। और इम्पॉर्टेंट ये है कि इस यूनिट से इस कंपनी की कुल आय का करीब 15% के आसपास की आय जो है वो आती है, यानी कि करीब 260 करोड़ के आसपास की आय जो है वो इस तलेजा, तलोजा यूनिट से आती थी। Tata Motors, Jaguar Land Rover ने एनवीडिया के साथ कई सालों के लिए एक पार्टनरशिप की है। 2025 तक जेएलआर की सारी गाड़ियां जो है वो एनवीडिया ड्राइव सॉफ्टवेयर जो है वो बनाएगी। इसके अलावा Infosys Google Cloud Cortex framework launch के लिए कंपनी को फाउंडेशन, फाउंडेशनल पार्टनर जो है वो बनाया गया है। और इसके अलावा कल्पतरु पावर और साथ साथ जेएमसी प्रोजेक्ट पे नजर रखेगा, क्योंकि रीऑर्गेनाइजेशन के प्रपोजल पर विचार करने वाली ये कंपनियां 19 फरवरी को बोर्ड की बैठक है जहां पे इस पे विचार किया जाएगा।
ओके, तो ये हैं आपके लिए कुछ खबरें। आइए देवांशी से कुछ और खबरें और फंड एक्शन, प्रमोटर एक्शन के बारे में भी जानें। देवांशी बताएं।
सबसे पहले फंड एक्शन में अडवाणी होटल्स एंड रिसोर्ट है, जहां पे हमने देखा मिस्टर राधाकृष्ण दमानी और साथ ही दमानी ग्रुप में कई सारे लोगों के जो इन्वेस्टमेंट्स हैं वो बढ़ते हुए दिखे हैं। 0.31 परसेंट हिस्सेदारी उन्होंने खरीदी है। अब उनकी जो टोटल हिस्सेदारी है वो 4.86 परसेंट थी, वहां से बढ़कर 5.17 परसेंट हो चुकी है। इसके साथ ही मवाना शुगर पर नजर रखें, जहां पे मैकिनले कैपिटल इमर्जिंग मार्केट्स ये एक फंड है जिन्होंने खरीदारी की है। यहाँ पे Two lakh sixty five thousand shares में उन्होंने खरीदारी की है। वन हंड्रेड एंड फोर रुपीज़ प्रति शेयर के नज़दीक ये खरीदारी होती हुई दिखी। Orient Green Power Axis Trustee Services ने बेचे हैं शेयर्स, 1.37 करोड़ शेयर्स बेचे, यानी कि करीब पौने दो परसेंट हिस्सेदारी इस कंपनी की बेची है। और साथ ही प्रमोटर डील्स की बात करें तो टेक्समेको इंफ्रा, जहां पे प्रमोटर ने 15 फरवरी को 0.82% हिस्सेदारी खरीदी है और क्वेस कॉर्प में भी प्रमोटर अजीत ने करीब 1.32 लाख शेयर्स खरीदे थे 15 फरवरी को। इसके चलते ये स्टॉक्स भी आज एक्शन में रहेंगे। आखिर में आपको नजर रखना है एस एन, एन एस सी का जो को लोकेशन मामला था उस केस में आ, कंपनी को करीब 6 लाख का जुर्माना लगाया गया है, तो इस पर भी आप नजर रखें।
ओके, तो ये है आपके लिए काफ़ी सारा फंड एक्शन और खबरें बाजार में जो बनी है। आइए जानते हैं आज ब्रोकरेजेस की कहाँ पर है नज़र एफआईआर में। मॉर्निंग आशीष, बताएं क्या कह रही हैं आज रिपोर्ट्स।
गुड मॉर्निंग दीपांशु। आज की सबसे दमदार रिपोर्ट जो है टाटा मोटर्स पर आई है। जेपी मॉर्गन की रिपोर्ट है जहां पर ओवरवेट की रेटिंग के साथ कवरेज की शुरुआत की है। वैसे लक्ष्य दे रहे हैं छह सौ तीस रुपए का, और लेकिन ये मान रहे कि बुल केस में जो फेयर वैल्यू निकल कर आती है उसके हिसाब से देखें तो करीब सत्तावन परसेंट की अपसाइड है, यानी सात सौ तिरासी रुपए का जो लक्ष्य है वो सामने रख रहे हैं। और मान रहे कि सीवी और पीवी दोनों सेगमेंट में अगर आप देखें तो कंपनी की जो है अब लीडरशिप पोजीशन है, मार्केट शेयर लगातार बढ़ता जा रहा है, जेएलआर में भी प्रदर्शन काफी बढ़िया है, डीलेवरेजिंग हो रही है, तो ओवरऑल कमेंट्री भी पॉजिटिव है और टारगेट प्राइस तो देखिए काफी ऊंचा है सात सौ तिरासी। बुल केस का लक्ष्य टाटा मोटर्स पर दे रहे हैं। इसके अलावा नोमुरा भी देखें तो स्टॉक के ऊपर बुलिश है क्योंकि खरीदारी किराए को बरकरार रखे हैं छह सौ पंद्रह के लक्ष्य के लिए करीब करीब पाँच सौ की जो है कल की क्लोजिंग है। लेकिन मारुति यहाँ पर देखिए सीएलएसए का व्यू है जो बदल नहीं रहा है, अभी भी बिकवाली किराए को बरकरार रखा है। आठ हज़ार पाँच सौ तिरासी की जो है कल की क्लोजिंग है, ये लक्ष्य दे रहे हैं छह हज़ार चार सौ चालीस रुपए का। और ये मान रहे कि लगातार मार्केट शेयर जो है कंपनी का वो घटता जा रहा है और पीवी सेगमेंट में जो है कमजोर प्रदर्शन है, एसयूवी सेगमेंट में लैग कर रही है कंपनी, जिसके चलते स्टॉक पर देखिए ये बिकवाली की राय दे रहे हैं। आयशर मोटर्स एक और ऑटो स्टॉक है जहां पर नजर रखिए, यूबीएस की तरफ से रिपोर्ट आई है, खरीदारी किराए को बरकरार रखा है। दो हज़ार सात सौ छह रुपये की कल की क्लोजिंग है, तीन हज़ार तीन सौ रुपये का लक्ष्य दे रहे हैं। और ये मान रहे हैं कि इनकी जो नॉन बाइक रेवेन्यूज है यहाँ पर लगातार बढ़त देखने को मिल रही है, डिजिटल अडेप्टेशन कंपनी कर रही है, इसका फायदा देखने को मिल रहा है। और इंटरनेशनल बिजनेस में भी देखें तो काफी बढ़िया ग्रोथ है। इसके अलावा मैक्वायरी भी देखें तो इन्होंने जो है रेटिंग को अपग्रेड किया है और जो लक्ष्य है वो दो हज़ार तीन सौ तीस रुपये से बढ़ाकर दो हज़ार नौ सौ सात कर दिया है। मॉर्गन स्टैनली देखें तो बुलिश नजर आ रहे हैं, इनफैक्ट सबसे ज्यादा बुलिश है क्योंकि ये ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखे हैं तीन हज़ार तीन सौ पैंसठ के लक्ष्य के लिए। टेक महिंद्रा यहाँ पर देखिए सिटी की तरफ से रिपोर्ट आई है, खरीदारी किराए को बरकरार रखा है सत्रह सौ दस के लक्ष्य के लिए, चौदह सौ चवालीस की जो है कल की क्लोजिंग है। और ये मान रहे कि इनकी जो डील पाइपलाइन है बहुत स्ट्रांग है, विन रेट इंप्रूव हुआ है जिसके चलते आउटलुक इन्हें बढ़िया नजर आ रहा है। इप्का लैब्स यहाँ पर नोमुरा की तरफ से रिपोर्ट है, अच्छी रिपोर्ट है क्योंकि रेटिंग को अपग्रेड कर दिया, अभी खरीदारी किराए दे रहे हैं, लेकिन जो लक्ष्य है वो घटा है और लक्ष्य काफी ज्यादा घटा है। दो हज़ार तीन सौ पचहत्तर से घटाकर ग्यारह सौ चौरानवे कर दिया है। अब स्टॉक गिर के 980 के करीब आ गया है, लेकिन अब फिलहाल ये मान रहे कि वैल्यूएशन के लिहाज से देखें तो स्टॉक आकर्षक नजर आ रहा है। इसके अलावा ढेर सारे ऑयल एंड गैस के स्टॉक्स फोकस में रहेंगे। नोमुरा की तरफ से एक डिटेल रिपोर्ट आई है, लेकिन लक्ष्य में जो बदलाव किया सिर्फ ओएनजीसी में किया, जहां पर न्यूट्रल की रेटिंग को तो बरकरार रखा, लेकिन जो लक्ष्य है उसे एडजस्ट किया, बढ़ा है, 115 से बढ़ाकर एक सौ पचासी कर दिया है, करीब 170 कल की क्लोजिंग है। और अंत में इन्फोसिस, यहाँ पर देखिए गोल्डमैन सैक्स की तरफ से रिपोर्ट आई है, खरीदारी किराए को बरकरार रखा है और जो लक्ष्य है वो 2415 से घटाकर 2186 कर दिया है।
ओके, तो ये है वो सारी रिपोर्ट जिनमें बढ़िया मजबूत रिपोर्ट है टाटा मोटर्स पर और कमज़ोर रिपोर्ट्स एक तरह से कह सकते हैं आप इप्का और मारुति पे थोड़ी बहुत। तो आइए इन पर रहेगी नज़र। आइए करते हैं फोकस अब हमारे experts की पिक्स पर। वक्त है पिक ऑफ द डे का। बंसल जी सुप्रभात, करिए शुरुआत। बंसल जी गुड मॉर्निंग जी।
सुप्रभात अनिल जी, सुप्रभात दीपांशु। अनिल जी, मेरा पिक ऑफ द डे है ब्लू स्टार। ब्लू स्टार पर खरीदारी की राय है अगर करेक्शन पर। Very good morning Anil ji. Blue Star, Blue Star है मेरा पिक ऑफ द डे। गिरावट पर 1095 से लेकर 1100 के अराउंड अगर ब्लू स्टार मिल जाए तो अच्छे स्तर हैं। ब्लू स्टार पर खरीदारी की राय है। 1080, 1080 का स्टॉप लॉस लगाना है। 1145, 1145 के टारगेट के लिए ब्लू स्टार पर खरीदारी की राय है।
ओके, तो ये है ब्लू स्टार खरीदारी करने की राय बंसल जी की तरफ। बंसल जी, सर्दियां जा रही है, गर्मियां आ रही है। अब एक दो दिनों से पहली बार हमें मुंबई में ऐसा फील होने लगा कि अब सर्दी जा रही है ना।
यस,
अब गर्मी और स्पेशली दिन के दौरान, दिल्ली में भी मौसम बदला है कुछ?
दिन के दौरान तो गर्मी है।
बिल्कुल अनिल जी, दिल्ली में भी मौसम बदल रहा है और बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि सर्दी जाने वाली है। मतलब कि जो कड़ाके वाली सर्दी थी वो तो अनिल जी चली गई है।
हाँ, आप भी बदलो। देखो कुणाल जी बदल गए, कुणाल जी ने सब कोट वोट उतार दिया कर दिया, आप अकेले अभी तक कोट में हो। <laughs> तो, तो, तो कुणाल जी आपसे आगे चल रहे हैं। कुणाल जी सुप्रभात, बताएं सर।
सुप्रभात अनिल जी, सुप्रभात दीपांशु। अनिल जी, अभी आपने कहा कि मुंबई में सर्दी जा रही है, तो सवाल अनिल जी है, मुंबई में सर्दी आई कब जब जाएगी अनिल जी?
<laughs> मुंबई वालों के लिए आई थी, दिल्ली वालों के लिए तो मतलब मुंबई की सर्दी मतलब एकदम वो क्या कहना चाहिए कि मतलब है ही नहीं।
हाँ।
बहुत ही बढ़िया। हमारे लिए तो क्या है, बारह तेरह चौदह डिग्री होता है तो भी हम तो उसको सर्दी मान लेते हैं।
हम्म।
कहाँ आपके जैसे तीन चार सात डिग्री वाले हैं तो वो तो इतना नसीब नहीं है, लेकिन जो होता है उसी में खुश हो जाते हैं। गुड मॉर्निंग कुणाल जी, बताइए पिक ऑफ द डे।
अनिल जी, रिलायंस खरीदना है और रिलायंस का अगर आप स्ट्रक्चर देखें तो परसों तेजी बनी थी, जिस तरह का स्ट्रक्चर था, कल भी बाजार में जब कमजोरी हुई तो रिलायंस होल्ड कर रहा है और जिस तरह का स्ट्रक्चर है एक inverted head and shoulder pattern short term charts पर बना हुआ है, तो मुझे लगता है कि सबसे सेफ बाय इन स्तरों पर रिलायंस है। यहां पर खरीदारी करके चलने की मेरी राय है। तेईस सौ पचहत्तर रुपए पर टू थ्री सेवन फाइव पर स्टॉप लॉस रखना है। पहला टारगेट होगा चौबीस सौ पचास रुपए का, इवेंचुअल टारगेट पच्चीस सौ रुपए का है। रिलायंस पर खरीदारी की राय।
के तो ये है रिलायंस पे खरीदारी करने की राय। तैयार है सेठी साहब भी हमारे साथ। सेठी साहब गुड मॉर्निंग, बताएं सर आपकी पसंद का share.
Good morning Anil ji, good morning Deepanshu. Anil ji देखिए, बाजार तो काफी वोलेटाइल है और आज फिर वीकली एक्सपायरी का भी दिन है और बाजार, मुझे लगता है बाजार में ये जो लेवल्स है या वोलेटिलिटी में कुछ कमजोर होते हैं तो खरीदारी करने के मौके ढूंढने चाहिए। ये जो यूक्रेन और रशिया की जो क्राइसिस है, मुझे लगता है देर सवेर ये रिजॉल्व होनी चाहिए और बाजार वापस से अपने मोमेंटम में आने चाहिए। बाकी अनिल जी, आज के लिए जो पिक ऑफ द डे है वो तो रहेगा आईटी कंपनी विप्रो। अब विप्रो कल भी अच्छा कर रहा था और पूरा आईटी सेक्टर ही अच्छा कर रहा था और आ, कल बाजार बंद होने के बाद जो खबरें आई, एबीबी ने एक बड़ा करीबन डेढ़ सौ मिलियन डॉलर का ऑर्डर दिया है विप्रो को, तो वो भी एक पॉजिटिव होगा। और वैसे भी स्टॉक अपने हाइट से अच्छा खासा करेक्ट होके एक अच्छे लेवल्स पे है। मुझे लगता है इस स्टॉक में करंट लेवल्स पे खरीदे। पाँच सौ पचहत्तर का मेरा आज का टारगेट है और पाँच सौ पचपन रुपए का स्टॉप लॉस रखना है।
के 555 का स्टॉप लॉस, 575 के टारगेट। कुछ और बेहतरीन एफ एन ओ पिक्स सेठी साहब से हम फिर से लेंगे, लेकिन उससे पहले किरण जी से कर ली जाए मुलाकात। गुड मॉर्निंग सर, बताइए।
Anil ji very good morning, Deep morning. मुझे बाय करना है आईओसी पर अभी 50% बाय करेंगे 121 के आसपास और स्टॉप लॉस लगाएंगे एक सौ उन्नीस रुपए पचास पैसे के, और अगर 122.50 निकल जाता है तो रिमेनिंग 50% ऐड करेंगे। मुझे लगता है आज के लिए 125, 126 के टारगेट देखने को मिलेंगे, पर इवेंचुअली ये जो पैटर्न है बहुत स्ट्रांग है, 130 के आसपास के टारगेट देखने को मिलेंगे।
अगर एक ही लोट किसी को लेना तो आधा आधा कैसे करेंगे फिर?
नहीं अनिल जी, कैश में लेना है 50% अभी और 50% ब्रेकआउट के बाद, और ब्रेकआउट के बाद ही फ्यूचर्स में ले सकते हैं।
ओके चलिए, पहले कैश में ले ले, ब्रेकआउट हो जाए तो फिर उसको करके फ्यूचर्स में करना है।
फ्यूचर्स में आ जाए। हम्म, बढ़िया आइडिया।
आइडिया सही है, ठीक है। चलिए, तो एक सौ उन्नीस पचास का स्टॉप लॉस, एक सौ पच्चीस एक सौ छब्बीस के टारगेट के लिए कल खरीदारी आईओसी में आपके लिए। आइए, राजेश पालिया साहब भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। पालिया साहब सुप्रभात, बताएं सर आपको क्या पसंद है आज के लिए?
Good morning Anil ji, good morning Deepanshu ji, good morning everyone. So stock जो बाय करेंगे वो रहेगा हिंद पेट्रो। आ, कल के सेशन में काफ़ी अच्छा बाइंग एक्शन देखने को मिला। जिस तरीके से डेली चार्ट पे ब्रेकआउट बने हैं, हमें लगता है ये स्टॉक यहाँ से थोड़ा मोमेंटम और हायर साइड पे कंटिन्यू करते हुए दिख सकता है। 312, 315 तक के अपसाइड के टारगेट के लिए एचपीसीएल हिंद पेट्रो को बाय करने की सलाह रहेगी। करंट लेवल से स्टॉप लॉस रखेंगे हम करीब दो सौ निन्यानवे रुपए का, तो एचपीसीएल हिंद पेट्रो बाय करने की सलाह।
कि एचपीसीएल में करें खरीदारी, ये राय है आपके लिए इस वक्त आती हुई। आइए कुछ और बेहतरीन पिक सेठी साहब से भी लेते हैं उनकी एफएनओ की, लेकिन उससे पहले एक जो खबर है वो आती हुई दिख रही है। हमारे संवाददाता अमरीश पांडे हमारे साथ जुड़ रहे हैं। फार्मा कंपनियों को लेकर एक खबर और एक नोटिफिकेशन आता हुआ दिख रहा है, उस पर ले लेते हैं पूरी जानकारी। अमरीश गुड मॉर्निंग, बताइए।
Good morning sir. Sir खबर है कि चाइना से इंपोर्ट होने वाले एमॉक्सी ट्राई एमॉक्सिलिन ट्राईहाइड्रेट को लेकर डीजीटीआर ने अपना फैसला, अपनी सिफारिश जो है सरकार को भेज दी है। अरविंदो फार्मा की अर्जी थी जिसमें कहा गया था कि चाइना से जो इंपोर्ट हो रहा है एमॉक्सिलिन ट्राईहाइड्रेट, उसको, उस पर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई जानी चाहिए और जो शुल्क उस पर लगता है उसको और बढ़ाए जाने की जरूरत है। इसके पीछे अरविंदो फार्मा का तर्क ये था कि जो इंडिया में जो बना प्रोड्यूसर्स हैं उनका जो ओवरऑल टर्नओवर है वो लगभग पंचानवे परसेंट मार्केट पे उनका होल्ड है और पंचानवे परसेंट मार्केट के लिए सिर्फ पांच परसेंट के लिए वो जो एंटी डंपिंग ड्यूटी के बिना चाइना से इंपोर्ट हो रहा है एमॉक्सिलिन ट्राईहाइड्रेट, उससे घरेलू इंडस्ट्री को बहुत सारा नुकसान हो रहा है। ऐसे में डीजीटीआर ने उनकी अर्जी पे जो सिफारिश की थी उसके साथ डीजीटीआर ने जो जांच की है, समीक्षा जांच में ये पाया है कि अगर ये एंटी डंपिंग ड्यूटी हटाई जाती है तो इससे घरेलू इंडस्ट्री को नुकसान होगा और उस नुकसान से बचाए जाने के लिए डीजीटीआर ने सिफारिश की है कि एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई जाए। जो तारीख तय की गई थी वो थी अप्रैल 2020 से मार्च 2021 तक की और 10 सितंबर को ये जांच शुरू हुई थी। और अरविंदो फार्मा के, के लिए ये बहुत अच्छी खबर है क्योंकि पूरे जो प्रोडक्शन है इसका उसमें 30% से ज्यादा हिस्सा अरविंदो फार्मा का है और बाकी जो 8 कंपनियां जो कि इस तरह के प्रोडक्ट बनाती हैं उनका हिस्सा भी लगभग 65% का है। तो ऐसी कंपनीज जो कि एमॉक्सिलिन ट्राईहाइड्रेट बनाती हैं उनके लिए अच्छी खबर है, विशेष तौर पे अरविंदो फार्मा के लिए। ये दवा जो है एंटीबैक्टीरियल दवाई है जिसका इसका इस्तेमाल एंटीबैक्टीरियल जो ट्रीटमेंट है उसमें किया जाता है। जी।
ओके, तो ये है वो दवा जिस दवा के लिए रॉ मटेरियल जिसे कह सकते हैं, जो चाइना से इंपोर्ट होता है, इसके इंपोर्ट पर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाने की मांग औरबिंदो फार्मा ने की थी और उस मांग को स्वीकार कर लिया गया है। इस पर जांच शुरू हो गई है। अब देखते हैं आगे फाइनल रिपोर्ट क्या आती है। तो औरबिंदो फार्मा के लिए है ये एक अच्छी खबर। पालिया साहब, चार्ट देखिए औरबिंदो फार्मा के, कुछ दम है क्या इनमें?
तो अनिल जी देखिए, स्टॉक में एक रिकवरी जरूर बनी है लोअर साइड से। स्टॉक अब 20 डे 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा है, तो कहीं ना कहीं नियर टर्म चार्ट पे एक स्ट्रेंथ जरूर बनते हुए दिख रही है। हालांकि अभी भी ये कंसोलिडेशन रेंज में है। अगर ये स्टॉक 700 710 के लेवल को क्रॉस करेगा तो ये मोमेंटम हायर साइड पर और एक्सटेंड होते हुए दिख सकता है। तो अभी टाइम बीइंग के लिए हमें लगता है जिस तरीके से इसके सेटअप बने हुए ये एक रेंज में कंसोलिडेट करता हुए दिखेगा, तो डिप्स में बाय करें इसको। 680 के आसपास अगर ये स्टॉक मिलता है तो वहां पे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी बाय करने के लिए। 670 का स्टॉप लॉस रखेंगे और अपसाइड में हमें लगता है जिस तरीके से पैटर्न बने सूनर और लेटर ये स्टॉक जरूर हायर साइड पे 720 730 की तरफ बढ़ेगा, तो डिप्स में बाय करेंगे और पोजिशनली टारगेट हमें लगता है 720 तक आते हुए दिख सकते हैं।
ओके, पोजिशनली 720 तक के टारगेट्स बन सकते हैं, डिप्स में करें खरीदारी, ये है राय। 680 के आसपास एंट्री पॉइंट होगा सही। आइए सेठी साहब हमारे साथ तैयार हैं। सेठी साहब ने दिया है आज विप्रो अपने डेली पिक के तौर पर। सेठी साहब, और कौन से स्टॉक्स आज के लिए रखें रडार पर?
हाँ बिल्कुल अनिल जी, जो इसके बाद जो चार स्टॉक्स और देना है मुझे अनिल जी, टाटा मोटर्स पे खरीदारी करने की सलाह है। अभी सुबह चर्चा भी हो रही थी, आज जेपी मॉर्गन की भी एक बड़ी रिपोर्ट आई है, 630 के टारगेट्स दिए हैं। और बाकी वैसे भी ये स्टॉक ईवी का अच्छा प्ले है, फर्स्ट मूवर एडवांटेज रहेगा और आज कुछ टाई अप भी किया है जेएलआर ने एनवीडिया के साथ, तो ऑल इन ऑल पॉजिटिव है और स्टॉक कल करेक्ट भी होया हुआ है, तो मुझे लगता है इस स्टॉक में खरीदारी करें। आज 510 का आज का टारगेट है, 490 का स्टॉप लॉस। फिर ऑटो सेक्टर की एक दूसरी कंपनी महिंद्रा एंड महिंद्रा पे मैं बुलिश हूँ। कल आठ पे ये स्टॉक बंद हुआ है। ये स्टॉक भी मुझे लगता है अच्छा करना चाहिए, इसमें खरीदारी करने की सलाह है with target of 880 for the day, 855 का स्टॉप लॉस। फिर रेन इंडस्ट्रीज जो कि मेरा एक पसंदीदा स्टॉक है, निचले लेवल्स पे भी कई बार रिकमेंड किया हुआ है और मुझे लगता है जिस तरह से एल्यूमिनियम के प्राइसेस अपने हाइज पे है और एल्यूमिनियम स्टॉक्स अच्छा कर रहे हैं, तो उसका इनडायरेक्ट फायदा रेन इंडस्ट्रीज को होता है। कल ये स्टॉक भी अच्छी खासी तेजी के बाद, चूंकि बाजार में फैग जो लास्ट आवर ऑफ trading में जो करेक्शन आया उसमें ये भी करेक्ट होकर 230 के आसपास बंद हुआ है। मुझे लगता है इसमें खरीदारी करनी चाहिए 240 के टारगेट के लिए, 225 का स्टॉप लॉस। और finally Crompton Greaves consumer electricals जो कि कल 398 पे बंद हुआ है, यहाँ पे खरीदारी करने की सलाह, 410 का टारगेट, 390 का स्टॉप लॉस।
ओके, तो ये हैं चार पिक्स आपके लिए जहाँ खरीदारी करने की राय। एक बार मैं दोहरा दूं, सेठी साहब ने कहा है टाटा मोटर्स खरीदिए, 490 का स्टॉप लॉस 510 के टारगेट के लिए। दूसरा महिंद्रा एंड महिंद्रा खरीदिए, स्टॉप लॉस आपको लगाना है 855 के आसपास, 880 का रखें टारगेट। रेन इंडस्ट्रीज 225 का स्टॉप लॉस लगाएं और 240 का रखें टारगेट। क्रॉम्पटन ग्रीव्स कंज्यूमर्स ये भी वायदा कारोबार में है, 390 का स्टॉप लॉस लगाएं, 410 के टारगेट के लिए करनी है आपको खरीदारी। ये सारे स्टॉक्स हैं आज सेठी साहब के रडार पर। आइए तैयार है सुमित जी भी, करते हैं उनसे भी मुलाकात। सुमित जी गुड मॉर्निंग, बताएं sir pick of the day.
Good morning Anil ji, good morning Anil ji. Pick of the day के तौर पे मेरे को लग रहा है कि एक तो ऑटो सेक्टर पे नजर रखें। ऑटो सेक्टर के अंदर एक बढ़िया मूव बन रहा है और एक ही करके स्टॉक्स के अंदर तेजी बन रही है। तो जो स्टॉक मेरे रडार पे है वो है हीरो मोटोकॉर्प। हीरो मोटोकॉर्प के अंदर एक अच्छा पैटर्न ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। स्टॉक ने 200 डीएमए लेवल्स तोड़े हैं। हीरो मोटोकॉर्प के अंदर सत्ताईस सौ सत्तर, सत्ताईस सौ अस्सी के आसपास लॉन्ग पोजीशंस इनिशिएट करें। नीचे के अंदर जो स्टॉक का अभी सपोर्ट दिखाई दे रहा है वो सत्ताईस सौ, छब्बीस सौ अस्सी के आसपास दिखाई दे रहा है। तो सत्ताईस सौ के नीचे का स्टॉप लॉस लगा के हीरो मोटोकॉर्प में खरीदारी करें। ऊपर के अंदर जो टारगेट देखने को मिल सकते हैं वो है अट्ठाईस सौ पचास से उनतीस सौ रुपए तक के खरीदारी करके चलने का सलाह रहेगा हीरो मोटोकॉर्प में।
ओके, हीरो मोटोकॉर्प में खरीदारी करने की सलाह है आपके लिए, लेकिन एक और जो खरीदारी करने की सलाह थी आपकी कल, एक्सपायरी का ऑप्शन 17,250 का in the money call option 120 में आपने खरीदने की राय दी थी, एक सौ इकहत्तर दो सौ एक के टारगेट थे। आज देखिए पैंसठ सत्तर पॉइंट गैप से खुलने की तैयारी में है nifty. अगर गैप मिले बढ़िया, तो क्या खुलते ही प्रॉफिट बुक किया जाए, क्या करना है जरा उस पर अपडेट दीजिए। बेहतरीन कॉल था कल की, बाजार की कमजोरी में 17,310 जब स्पॉट लेवल था तब आपने ये कॉल दिया, बताएं एक बार सुमित जी उसके बारे में भी।
जी अनिल जी, बहुत बहुत शुक्रिया अनिल जी। अनिल जी देखिए, मेरे को लग रहा है कि मार्केट्स के अंदर आज पॉजिटिव मूव ही देखने को मिलना चाहिए, वॉलेटिलिटी जरूर देखने को मिल सकती है। तो सबसे पहला जो इंट्राडे का पड़ाव बनेगा सत्रह तीन सौ पिछहत्तर से सत्रह चार सौ के आसपास का बनेगा। वहां पर मार्केट खुल के अगर रुक गया तो रैली एक्सटेंड होते हुए देखने को मिलेगी। तो शुरुआती पंद्रह मिनट में देखना होगा कि उन लेवल्स के आसपास मार्केट सस्टेन करता है कि नहीं करता है। वॉलेटिलिटी में नीचे जरूर देखने को मिलेगा, तो जो प्योर मोमेंटम वाले हैं वो वहां पे बुक कर सकते हैं और फिर नीचे में हम अगर मिला वापस से तो कोई नया कॉल और वापस बना के देंगे आज।
परफेक्ट, तो ये है आपके लिए राय आ, कल के ऑप्शन की स्ट्रेटजी पर। जय की तरफ से भी nifty पर सत्रह हज़ार तीन सौ का पुट ऑप्शन लेने की राय आई थी, सुमित जी ने कॉल ऑप्शन दिया था, आज गैप मिल रहा है, प्रॉफिट बुक करने की राय।
हम्म
वागले साहब भी हमारे साथ तैयार है। सर गुड मॉर्निंग, बताएं pick of the day.
Anil ji good morning, Deepanshu good morning.
Morning sir.
मेरा पिक ऑफ द डे है टाटा मोटर्स, 498 का बंद है। कल का एक दिन साइडवेज था, मुझे लगता है आज वापस मूव कंटिन्यू होनी चाहिए। स्टॉप लॉस होगा 495, टारगेट 507 जो मुझे लगता है आज के दिन में आना चाहिए।
ओके, तो टाटा मोटर्स पसंद है वागले साहब को, पसंद है सेठी साहब को भी, और स्टॉक में भी हमने मोमेंटम देखा है। परसों अच्छी तेजी थी, कल थोड़ा कंसोलिडेट हो रहा था, पर एक बार फिर से मूवमेंट के लिए हो रहा है तैयार। चलिए कुछ और काउंटर्स जहां पर रखनी है नजर। सेठी साहब, हाइकल, इस पर जरा राय दें। महाराष्ट्र पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने जो इनकी तलोजा की यूनिट है उसको बंद करने के आदेश दिए हैं और कंपनी का 15% रेवेन्यू इस यूनिट से आता है। कैसे समझे सर इस डेवलपमेंट को कंपनी के लिए?
नहीं बिल्कुल दीपांशु, देखिए खबरें तो खराब है, नेगेटिवली रिएक्ट होना चाहिए स्टॉक, बिकॉज 15% का अगर टर्नओवर वहां से आता है तो डेफिनेटली एक साइजेबल टर्नओवर है, बट कंपनी अच्छी है और ये एक बार जो भी कारण से ये बंद हुआ है उसके रेक्टिफिकेशन के बाद जब ये वापस से चालू हो जाएगा तो things would be normal. But हाल फिलहाल मुझे लगता है आज के लिए तो बाजार में इसमें नेगेटिव रिएक्शन मिलेगा, बट अगर सब्सटेंशियल गिरावट आती है स्टॉक में, मतलब 10-15% over the next few days अगर ये स्टॉक करेक्ट होता है तो मुझे लगता है मीडियम से लंबी अवधि के लिए खरीदारी करने का बेहतरीन मौका होगा। इस स्टॉक को मैंने कई बार निचले स्तर पे रिकमेंड भी किया हुआ, फंडामेंटली एक बहुत ही अच्छी कंपनी।
ओके, तो ये है आपके लिए हाइकल। देखते हैं किस तरह का इंपैक्ट खबर का काउंटर पर आपको आते हुए दिखेगा। इन्फोसिस, इस पर भी रखनी है नजर और पालविया साहब इस पर राय दें। Google Google cloud Cortex framework के लॉन्च के लिए कंपनी पार्टनर बनी है, तो ये फोकस में रहेगी। एंड ऑफकोर्स हमने सलील पारिख साहब से एक्सक्लूसिव बातचीत भी करी है, तो आज दोपहर 12 बजे पूरा इंटरव्यू भी आप हमारे साथ देख सकते हैं। चार्ट्स पर कैसा दिख रहा है सर इन्फोसिस?
तो दीपांशु जी देखिए, एक बड़े करेक्शन के बाद स्टॉक एक लोअर साइड पे एक बेस फॉर्मेशन करते हुए दिख रहा है। अगर हम देखें तो मल्टीपल टाइम स्टॉक 1700 के आसपास से सपोर्ट लेके पुल बैक जरूर देते हुए दिख रहा है। तो हमें लगता है कि यहाँ पे स्टॉक में बाय पोजीशन बनाना चाहिए, क्योंकि एक स्टॉक में जो करेक्शन था कहीं ना कहीं थमते हुए दिख रहा है और अब यहाँ पे एक्यूमुलेशन एक्टिविटी होते हुए दिख रही है। हमें लगता है यहाँ पे 1740, 1750 ये एक रेजिस्टेंस एरिया है immediate chart near term chart पे, वो रेंज क्रॉस होते से ही हमें लगता है कि एक अच्छा अपमूव यहाँ पे कंटिन्यू होते हुए दिख सकता है, क्योंकि काफी समय से एक दायरे में स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे 1705 के स्टॉप लॉस से पोजिशनली बाय किया जा सकता है और हमें लगता है अपसाइड में टारगेट इसके जो आना चाहिए वापस, वो आना चाहिए 1770 से 1780 तक के, ये पोजिशनल टारगेट होंगे। तो 1705 के स्टॉप लॉस से बाय करने की सलाह है।
ओके, तो 1705 के स्टॉप लॉस के साथ खरीदारी करें। दो इंटरेस्टिंग ब्रोकरेज रिपोर्ट्स भी हैं आज इन्फोसिस पर। क्रेडिट सुइस ने पॉजिटिव व्यू मेंटेन रखा है, 2350 के बड़े टारगेट्स। गोल्डमैन सैक्स भी पॉजिटिव हैं, पर उन्होंने 2400 से टारगेट घटाकर 2190 के करीब का किया है। तो इन्फोसिस आज आपके फोकस में है और हमारी एक्सक्लूसिव बातचीत भी है मैनेजमेंट के साथ, जो आप 12 बजे देख सकते हैं। वेदांता, इस पर क्लैरिफिकेशन आया है, कह रही है कि जो सेमीकंडक्टर बनाने के लिए फॉक्सकॉन के साथ करार है वो वेदांता की होल्डिंग कंपनी ने कहा है, ना ही वेदांता का, तो उनका इस पर कोई रोल नहीं होगा। थोड़ी पॉजिटिविटी स्टॉक में आई थी इस खबर के बाद, बट फिलहाल चार्ट्स पर कैसा दिखता है वेदांता कुणाल जी?
देखिए चार्ट अगर आप लॉन्गर टर्म थोड़ा सा मीडियम टर्म चार्ट देखें दीपांशु, तो चार्ट बहुत जबरदस्त है, लेकिन एक शॉर्ट टर्म में कंजेशन नजर आ रहा है मुझे। और ये कंजेशन अगर आप देखें तो लगभग तीन सौ अस्सी रुपए के आसपास है। 380 का ही हाई लगाकर पिछली बार भी स्टॉक में अच्छा सेल ऑफ देखने को मिला था और वापस से 380 से टकराकर इस बार भी हम कुछ गिरावट आते हुए दिख रहे हैं। तो मुझे लगता है एक बार के लिए वेट एंड वॉच करना चाहिए। स्टॉक 380 निकाल देगा तो फिर इसमें एक फ्रेश ब्रेकआउट होगा और फिर इसको डेफिनेटली बाय करना चाहिए। जिन्होंने पहले का खरीदा हुआ एक स्टॉप लॉस 360 पर रखे, 380 बाय पार होने पर नई खरीदारी की राय हो।
ओके, तो 380 पार होने के बाद ही नई खरीदारी की राय आएगी। यह है आपके लिए वेदांता पर राय। नजर रखते हैं कैसा एक्शन आएगा। कल्पतरु पावर, आ, इस पर रखिए नजर। एक रीऑर्गेनाइजेशन प्रपोजल के लिए कंपनी का बोर्ड दो दिन बाद बैठक करने वाला है। सुमित जी, चार्ट्स पर बताएं, कल तो डेज हाई पर बंद हुआ था।
दीपांशु, कल्पतरु पावर के अंदर मेरे को लग रहा है कि पोजीशंस तो होल्ड करके चले। स्टॉक ने वैसे लास्ट कुछ दिनों में करेक्शन दिखाया है, लेकिन अब यहाँ से एक बाउंस बैक की उम्मीद है। स्टॉक का जो नीचे में चार्ट के ऊपर सपोर्ट दिखाई दे रहा है 370, 375 के पास है, यानी ये लेवल्स अब जब तक नीचे में नहीं टूटेंगे तब तक फ्रेश बिकवाली स्टॉक में आएगी नहीं। एट द सेम टाइम ऊपर के अंदर 400 का लेवल जैसे ही ब्रेक होगा, 400 के ऊपर सस्टेन करने पे 415 रुपए से लेके 425 रुपए तक का मूव शॉर्ट टर्म में कल्पतरु पावर के अंदर देखने को मिल सकता है।
ओके, तो यह है आपके लिए कल्पतरु पावर, जहां पर आपको रखनी है नजर।